कहाँ से स्मार्ट लग रहा हूँ भाई मैं आपको?
नहीं नहीं, मेरे से ज़्यादा स्मार्ट लग रहे हैं आप। अब रोज़।
मैं इंटरनेट पे पैसे नहीं बना रहा हूँ भाई, मैं तो वैसे नौकरी करके बना रहा हूँ।
<laughs> अच्छा अच्छा।
अब तो ये मेरा सेशन हो गया। हाँ जी, आप बताएं इंटरनेट पे पैसे कैसे कमाऊँ?
हम्म।
अगर आपने बढ़ाना है अपने काम को, सारी दुनिया तक पहुँचना है, तो फिर digital marketing is the only thing जो आपको करनी है। भाई अगर आप Television पर आना चाहते हैं तो आपके पास Television पर आने का अब तो ज़माना पूरा गुजर ही गया ना।
हम्म।
Television तो आखिरी जनरेशन है, हम लोग जो Television को ऐसे Television देख रहे हैं।
हम्म।
अब तो डिजिटल मीडिया है और अगर आप अच्छे तरीके से लोगों को अच्छा कंटेंट दे रहे हैं तो Television को भूल जाएं, डिजिटल इज़ की। डिजिटल के ही ऊपर आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं और बहुत आसानी से कर सकते हैं, उस पर आपको कोई रोकेगा नहीं कुछ करने से।
आम इंसान तो बहुत जल्दी जगह बना सकता है, फिर टीवी बहुत पीछे रह जाता है और सोशल मीडिया काफ़ी आगे चला जाता है।
पॉइंट बिल्कुल।
अच्छा, अगर आपने अब तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया तो ज़रूर करें और Instagram पे फॉलो करना नहीं भूलिएगा। Ovais Mangalwala साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इंट्रोडक्शन में हम टाइम ज़ाया नहीं करेंगे क्योंकि रोज़ सुबह आपको लोग देखते हैं। तो सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आपकी स्मार्टनेस का राज़ क्या है?
Thank you. स्मार्टनेस का राज किया, कहाँ से स्मार्ट लग रहा हूँ भाई मैं आपको?
नहीं नहीं, मेरे से ज़्यादा स्मार्ट लग रहे हैं आप।
वो अलग बात है, लेकिन ये कि बड़ा ही कॉमन सी पर्सनैलिटी है भाई मेरी।
नहीं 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 नहीं, ज़बरदस्त।
और इस तरह के जो है वो आप अभी यहाँ बाहर निकलें पचास मिल जाएंगे मुझ जैसे, मुझसे बेहतर मिल जाएंगे बल्कि।
हाँ। अच्छा अच्छा। नहीं नहीं, फोटोजेनिक हो हैं तभी तो आप काम कर रहे हैं।
ये फोटोजेनिक ये अल्लाह ताला ने बना दिया है, ये अल्लाह ताला का शुक्र है कि फोटोजेनिक है।
सही। सही है।
वो कैमरे पे थोड़ा मुनासिब फेस आ जाता है और वो मुझे पसंद नहीं आता, लेकिन ये कि बेहतर है, अल्लाह का शुक्र।
बिल्कुल। अच्छा, मतलब खाना देख के रुक जाते हैं आप।
नहीं, मैं अपने फेस की बात कर रहा हूँ कि मुझे अपना फेस देखता हूँ या मैं अपनी आवाज़ सुनता हूँ तो मुझे इतनी पसंद नहीं आती है।
अच्छा अच्छा, सही सही सही।
हाँ
अच्छा, वैसा मैं पढ़ाता हूँ online how to make money online के, यानी कि इन शॉर्ट इंटरनेट से पैसे कैसे कमाए जाते हैं।
तो सिखाओ ना, मुझे भी सिखाओ भाई फिर।
अच्छा, नहीं नहीं, हम तो आपसे पूछने आ रहे थे अब रोज़।
और क्या, मैं इंटरनेट पे पैसे नहीं बना रहा हूँ भाई, मैं तो वैसे नौकरी करके बना रहा हूँ।
<laughs> अच्छा अच्छा।
अब तो ये मेरा सेशन हो गया। हाँ जी, आप बताएं इंटरनेट पे पैसे कैसे कमाऊँ मैं?
हम तो बनाते ही रहते हैं और चैनल पे बेतहाशा वीडियोस भरी हुई हैं जिसमें यूट्यूब से कैसे बनाए जाते हैं, फेसबुक से कैसे बनते हैं, गूगल से कैसे बनते हैं, यहाँ तक कि टिकटॉक से कैसे बनते हैं, ये सारी चीज़ की ट्रेनिंग मैं लोगों को देता हूँ।
ज़बरदस्त, गुड, वेरी गुड, ज़बरदस्त।
सवाल आपसे ये है कि डेफिनेटली आप होस्ट करते होंगे प्रोग्राम्स और आपके पास भी आते होंगे। अब digital marketing बेसिकली एक टेक्निकल फील्ड है, हर कोई कमाना चाहता है, सवाल करते हुए झिझकते हैं।
हम्म,
अब आप भी जब प्रोग्राम करते होंगे, आप रिसर्च करते होंगे, डेफिनेटली आप एग्जैक्टली ऐसे ही है।
हाँ, उसके बगैर तो हो नहीं सकता ना, बिल्कुल।
तो आप कैसे अपना सवाल जज करते हैं कि एग्जैक्टली उनसे क्या पूछना है, किस फील्ड से रिलेटेड जो है वो कैसे उनसे निकलवानी है बातें, उसके लिए क्या प्लान होता है आपके पास?
देखो, प्लान सिर्फ ये होता है कि आपको ये पता होना चाहिए कि आपने जिस शख्स को बुलाया उसे क्यों बुलाया है और आप इससे क्या गुफ्तगू करना चाहते हैं।
हम्म, ठीक,
अब आप मुझसे बात करना चाह रहे हैं तो आपके जहन में एक एजेंडा होगा और उस एजेंडे के तहत आपने सवालात बनाए होंगे कि ये बुनियादी पांच चीज़ें हैं जो मैं इन साहब से जानना चाहता हूँ।
बिल्कुल ठीक, एग्जैक्टली, बिल्कुल ठीक,
तो इसी तरीके से अगर मैं किसी क्रिकेटर को बुलाऊंगा तो मैं ये चाहूँगा कि मैं ज़रा जानूँ कि उसका बुनियादी जो बेसिक हिस्टोरिकल जर्नी था वो क्या था, कैसे वो टीम में आया, आगे के उसके प्लान्स क्या हैं, कि कौन उसकी इंस्पिरेशन है वगैरह, मतलब कुछ इस तरह की चीज़ें।
हम्म, हम्म, एग्जैक्टली, हम्म, ठीक है।
तो ये चीज़ें मैं उससे जानूंगा, पूछूंगा और समझ जाऊंगा कि भाई ये ये मेरा सवालात का जो है वो सेट होगा।
अच्छा, वैसा अब ऑफलाइन बिजनेसेस हमेशा से चल रहे थे, उनकी मार्केटिंग होती थी, ट्रेडिशनल मार्केटिंग होती थी, फिर digital marketing आ गई कि लोग वेबसाइट पे अपने बिजनेसेस बना रहे हैं, फेसबुक पेज पे अपने बिजनेसेस बना रहे हैं, ऑनलाइन चीज़ें सेल आउट कर रहे हैं। तो आप क्या समझते हैं कि digital marketing की इंपॉर्टेंस कितनी ज़्यादा है आजकल के दौर में?
डिजिटल ही है भाई, हर चीज़ डिजिटल ही मार्केट हो रही है। अगर मैं Twitter इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मैं अपने आप को डिजिटली मार्केट कर रहा हूँ।
हम्म
अगर मैं सोशल मीडिया इस्तेमाल कर रहा हूँ तो मैं यही कर रहा हूँ। So for a business it's extremely necessary कि आज के दौर में जब आप ब्रिक एंड मोर्टार कंपनी से बाहर निकल आए हैं तो फिर आप अपने आप को इंटरनेशनली ग्लोबलाइजेशन की इस दुनिया में आप बग़ैर सोशल मीडिया के या digital marketing में के आप आप एग्जिस्ट कर ही नहीं सकते।
हम्म हम्म हम्म
और अगर आप एग्जिस्ट करेंगे तो बहुत छोटे स्केल पर आपका काम होगा।
एग्जैक्टली
तो स्केलेबिलिटी अगर आपको चाहिए, अगर आपने बढ़ाना है अपने काम को, सारी दुनिया तक पहुंचना है, तो फिर digital marketing is the only thing जो आपको करनी होगी।
हम्म हम्म बिल्कुल सही है जी, उन्होंने जवाब दे दिया, इंपॉर्टेंस तो है इसकी और इम्पोर्टेंस है तो इसलिए आपको भी जो है वो रुकना नहीं चाहिए और अपने आप को इन्वॉल्व करना चाहिए इस सारी चीज़ों में। अच्छा, आप जैसे लोग जो कि एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनसे मेरा सवाल ये होता है कि लेट सपोज़ आप जिस फील्ड में हैं, आ, लोग आपको डेफिनेटली फॉलो करते हैं और चाहते हैं कि सेम रोल मॉडल की तरह टीवी पे आना चाहते हैं, क्या रोल मॉडल आपके लिए है या आप क्या सजेस्ट करते हैं उनको किस डायरेक्शन पे जाना चाहिए?
भाई अगर आप Television पर आना चाहते हैं तो आपके पास Television पे आने का अब तो ज़माना पूरा गुजर ही गया ना।
हम्म
Television तो आखिरी जनरेशन है, हम लोग जो Television को ऐसे Television देख रहे हैं।
हम्म
अब तो डिजिटल मीडिया है, तो आप यूट्यूब पर या फेसबुक पर, मुख्तलिफ़ इतने प्लेटफॉर्म्स हैं, ट्विच पर, किसी भी प्लेटफॉर्म पर आप अपना चैनल खुद शुरू करके काम कर सकते हैं।
हम्म
The only thing is कि आपके कंटेंट में यूनिकनेस कितनी है, जो बात आप कर रहे हैं उसको किस तरीके से आप लोगों के सामने लेकर जा रहे हैं, और दूसरी चीज़ ये कि आपने खुद उस सब्जेक्ट के ऊपर कितना उबूर हासिल किया है जो काम आप कर रहे हैं।
हम्म
तो अगर आपने पढ़ा है और अगर आप अच्छे तरीके से लोगों को अच्छा कंटेंट दे रहे हैं तो Television को भूल जाएं, डिजिटल इज़ की। डिजिटल के ही ऊपर आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं और बहुत आसानी से कर सकते हैं। उस पर आपको कोई रोकेगा नहीं कुछ करने से, क्योंकि Television पर आने के लिए तो बहुत सारे बैरियर्स हैं जो आपको क्रॉस करने पड़ेंगे।
हम्म
तो डिजिटल पर आप काम करना शुरू करें और that's it. ज़बरदस्त।
ज़बरदस्त जी, मैंने देखा है आप Twitter पे ज़्यादा एक्टिव हैं, बाकी सोशल मीडिया से आपकी क्या नाराज़गी है?
मैं सुस्त आदमी हूँ या ए मेरे साथ मेरे मुझसे कंट्रोल नहीं होते ज़्यादातर ज़्यादा सोशल मीडिया।
अच्छा, सही है, ठीक, सही सही, ज़बरदस्त।
ये मेरी एक तरीके से कह लें फ्लॉ है। तो मैं एक वक्त में एक सोशल मीडिया पर फोकस करता हूँ तो दूसरा ऑटोमेटिकली छूट जाता है।
हम्म <laughs> अच्छा अच्छा, ठीक है।
जब फेसबुक पे फोकस करो तो Twitter रह जाता है, Twitter पे फोकस करो तो फेसबुक रह जाता है।
हाँ,
ये प्रॉब्लम है, मुझे नहीं पता कैसे सॉल्व करूँ इसको, ये आप सिखाएंगे मुझे।
सही सही सही, ठीक ठीक ठीक। बिल्कुल जी, हम कोशिश करते रहते हैं और जितने इन्फ्लुएंसर से मेरी मुलाकात होती है मैं कहता हूँ टीवी छोड़ो, सोशल मीडिया पे आ जाओ, क्योंकि मैं जहाँ पर जा रहा हूँ मैं यही इंडोर्स कर रहा हूँ कि जब आप देखते हैं कि अपनी इनकम फाइव एक्स और टेन एक्स कैसे हो जाती है दिनों में, और इन जैसे चेहरे जो कि ऑलरेडी लोगों को फेमिलियर हैं, वो उनको तो टाइम ही बहुत ज़्यादा कम लगता है। कि आम इंसान को तो लोग जानते नहीं, उनको काफ़ी एफर्ट करनी पड़ती है। आम इंसान तो बहुत जल्दी जगह बना सकता है, फिर टीवी बहुत पीछे रह जाता है और सोशल मीडिया काफ़ी आगे चला जाता है।
पॉइंट बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो ये थे जी Ovais Mangalwala, thank you very much, आपने टाइम दिया और मेरी ऑडियंस को मोटिवेट किया कि वो आज से ही जो है वो Digital Marketing को सीरियस लेना शुरू करें।
Thank you. हो जाओ सीरियस।
<laughs> ठीक है जी, थैंक यू वेरी मच। और अगर आपने अब तक यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया और फेसबुक पेज फॉलो नहीं किया तो ज़रूर करें और Instagram पे फॉलो करना नहीं भूलिएगा। That's all for today, thank you very much, have a good and safe day.